धमतरी जिले के नगवी में चुर्यारा पारा इस्तित प्रात्मीक शाला का बाउंडरी वॉल गेट सहीद गिर गया इस हाथसे में एक कमार चात्रा की दर्दनाक मौत हो गई घटना से शिक्षा विभाग में हड़कम पच गया है बताया जा रहा है कि 6 वर्षय बालिका दुरगा कमार नगवी के वॉट नमबर 2 में रहती थी जो कक्षा पहली की छात्रा थी वहीं छात्रा स्कूल में चुट्टी के दौरान दोपहर में स्कूल गेट के पास खेल रही थी तबी स्कूल का बाउंडरी वॉल गेट सहित गिर गया जिसमें छात्रा दब गई स्कूल के शिक्षक ने आनन पानन में बच्ची को अस्पताल पहुचाया जहां डॉक्टर ने जाच के बाद उसे मृत घूशित कर दिया वहीं घटना की जानकारी होने पर जाच करने नगवी की तहसिलदार और शिक्षा विभाग के बी-ई-ओ स्कूल पहुचे थे जला शिक्षा अधिकारी का कहना है कि दिवार कमजोर होने से गिर गई कहा कि इस मामले में स्कूल के प्रदान पाठक के उपर कागवाई की जाएगी कि काज़खन के तुर्यारा प्रात्मिक साला में जब बच्चे मज़ान बोजन करने के बाद केर रहे थे तो बच्चे आहाता के मुख़्े बेट को पकड़ कर दूल रहे थे जिसके कारण से दिवाल जो मुख़्े गेट का दिवाल है दर्वाजा लोहे का था जिसके साथ लड़की गीर गई जिसमें ऐसा महसूस किया गया प्रेड मास्टर द्वारब की पत्थर या इंका से उनके सर में ठोटाया गया पत्थर प्रश्चात उसको इस्थाने स्वाज सकेंद्र में उप्चार के लिए भेजा गया डाक्टर लोग वहां कि द्मिल भूशिट कर दिया क्यूंकि प्रतन दिष्टया में ऐसा नहीं लगता है कि दिवाल बहुत जादा जरजर होगा फिर भी लगतार बारिश है बारिश उने के कारण से दिवालों में पानी का रिशाओ हने सुभा भी पो जाता है जिसके कारण से वो दिवाल बच्चे का वेट भी रहा होगा जिसके कारण से गिर गया उसको एक लाख उपय दिया जाता है पालक को और शासन द्वारा और सुचनाये और राशी भी उनके पालक को दिया जाता है कर्षासन प्रशासन भी काफि इसके लिए दुख़ महसूस किया और तत्काल को लेक्टर मेडम के द्वारा भी जैसे उनको जानकारी में बिए इंफर्मिशन दिया गया और मैं तत्काल मैं रास्ता में था जब कर्षासन प्रूप्रूशन भी इस मामला को लेक्षा का प्र दुख़द है और इनके पारिसों के लिए जो भी सही हो प्रशासन प्रशासन से बनेगा है तिया जाएगा